कहते हैं कि प्रकृति की नज़र में सभी बराबर होते हैं, वो अमीर और गरीबों के बीच फर्क नहीं रखती। लेकिन ये भी सच है कि प्रकृति के गुस्से का शिकार होने वाले गरीबों को अमीरों की तुलना में परेशानियां ज्यादा उठानी पड़ती हैं। अमीर तो इस समस्या से कुछ ही दिन में उबर जाता है, जबकि अधिकांश मामलों में गरीब इस नुकसान को सहन नहीं कर पाता और उसे विस्थापन का शिकार होना पड़ता है। भारत में पिछले कुछ सालों से बदले मौसम के मिजाज ने विस्थापन की इस समस्या को कुछ ज्यादा ही बढ़ा दिया।
पिछले 1.5 साल में भारत मुश्किलों में फंसा हुआ है। मौसम में बदलाव के चलते देश की मुसीबतें बढ़ती जा रही हैं और मुसीबत का सबसे ज्यादा असर पड़ रहा है देश की गरीब जनता पर, जो बड़े पैमाने पर विस्थापन को मजबूर हो रही है। International Institute for Environment and Development के शोध में पाया गया कि देश के सबसे गरीब लोग प्राकृतिक मुसीबतों के चलते अपना घर बार छोड़कर दूसरी जगहों पर जाने को मजबूर हैं। शोधकर्ताओं ने 3 राज्यों के 1000 घरों का सर्वेक्षण किया। सर्वे में शामिल 70% लोगों ने कहा कि वे प्राकृतिक मुसीबत आने के तुरंत बाद दूसरी जगह जाने के लिए मजबूर हो गए। कम बरसात के चलते सूखा पड़ने का मामला हो या फिर ज्यादा बारिश का, या फिर चक्रवातों के चलते मछली पकड़ने में आने वाली बाधाएं, देश में विस्थापन की सबसे बड़ी वजह मौसम रहा है। जर्मन वॉच नाम संस्था सालाना ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स जारी करती है, जिसमें जलवायु के कारण सबसे ज्यादा प्रभावित होने वाले देशों की सूची दी जाती है। 2021 की इस सूची में भारत टॉप 10 पर है। 2020 में भारत को कई प्राकृतिक मुसीबतों का सामना करना पड़ा। टिड्डी दल का फसलों को निशाना बनाने का मामला हो या फिर एक के बाद एक 3 चक्रवातीय तूफान, तेज गर्मी का मामला हो या फिर कई राज्यों में ज्यादा बारिश का, जिसने हजारों को बेघर कर दिया। आर्थिक रूप से गरीब समुदाय नुकसान झेल नहीं पाता। दरअसल उन्हें जो नुकसान होता है वो बहुत ज्यादा होता है और इसीलिए वे घर छोड़कर दूसरी जगह जाते हैं, क्योंकि वे निराश हो चुके होते हैं। DB live की रिपोर्ट।